नमस्कार, स्वागत है आपका Doctor Saheb में और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। Doctor Saheb के आज के एपिसोड में हम बात करने वाले हैं स्ट्रेस के बारे में कि स्ट्रेस की वजह से आजकल चेस्ट पेन और ऐसी चीज़ें कितनी ज़्यादा बढ़ गई है, स्ट्रेस शरीर को किस तरीके से प्रभावित कर रहा है, खास तौर से युवाओं में। और ये सारी चीज़ें समझाने के लिए इस वक्त मेरे साथ बैठे हैं डॉक्टर राजीव रंजन, जो कि बिहार के सबसे जाने माने फिजिशियंस में से एक हैं। सबसे पहले Doctor Saheb नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार सौम्या जी।
Doctor Saheb, मेंटल हेल्थ के बारे में अब बात होना शुरू हुआ है, अब लोगों ने इस चीज़ को रिकग्नाइज करना स्टार्ट किया है, लेकिन अभी भी मेंटल हेल्थ का फिजिकल हेल्थ पे क्या इम्पैक्ट होता है, मानसिक तनाव शरीर को किस तरीके से प्रभावित करता है, लोग ये नहीं समझते। ऐसे में मैं आज चाहूँगी आप हमारे दर्शकों को बताएं कि स्ट्रेस की वजह से, मानसिक तनाव की वजह से शरीर में क्या-क्या दिक्कतें हो सकती है, सीने में दर्द हो सकता है कि नहीं।
ऐसा है सौम्या जी कि एक समय में कुछ अरसा पहले लोग समझते नहीं थे, सिर्फ फिजिकल और मेंटल स्ट्रेस को अलग अलग रखते थे, फिजिकल बीमारियां और मानसिक बीमारियां। अब तो डेफिनेट हो गया कि दोनों में इतना अन्योन्याश्रय संबंध है कि आप उसको अलग नहीं कर सकते हैं। साइकोसोमैटिक डिजीजेज जो हैं, पहले एक खास सेट को डिजीज को कहते थे हम लोग, साइकोसोमैटिक कहते थे। अब तो है कि आपको पेप्टिक अल्सर हो सकता है, आपको हाइपरटेंशन हो सकता है, डायबिटीज हो सकता है, एंजाइना हो सकता है, हार्ट अटैक हो सकता है, इम्पोर्टेंस हो सकता है। स्ट्रेस से क्या नहीं हो सकता है, कौन ऐसी बीमारी है जो आपको तनाव से वो इंड्यूस नहीं कर सकता है। तो तनाव तो एक ऐसी चीज़ है जो सारे बीमारियों का, सारे जो शरीर के अंदर जितने भी आप कह सकते हैं कि मेटाबॉलिज्म का गड़बड़ का जो आधार है वो तनाव है। तो तनाव को अगर आपने कंट्रोल कर लिया तो आपने सारी बीमारियों पर आपने फतेह जारी कर ली। अब सवाल है कि बीमारियों का, तो एक तो फिजियोलॉजिकल असर होता है। तो कई बार ऐसा होता है कि जो हम लोग देखते हैं कि रोज़ मरीज़ का जो यंग एज का मरीज़ है, जिसको हम लोग कहते हैं साइकिक हाइपरवेंटिलेशन, यानी साइकिक हाइपरवेंटिलेशन में होता क्या है कि एकदम चेस्ट पेन लेकर आएगा मरीज, और यंग एज का हार्डली बीस, इक्कीस, बाईस, पच्चीस के लोग आते हैं क्लिनिक में, पूरा चेस्ट पेन लिए हुए, पसीना चल रहा है, आप उनको देख के कह सकते हैं सांस फूल रहा है कस के, आप उनको देख के कोई भी व्यक्ति कहेगा लगता है हार्ट अटैक हो गया, लेकिन वो हार्ट अटैक नहीं होता है। और हर आदमी परेशान हो जाता है, बड़े बड़े अस्पताल में दौड़ लगाता है, कई बार तो आईसीयू में लोग एडमिट भी करवा देते हैं, लेकिन वो होता नहीं है। वो तनाव इंड्यूस्ड हाइपरवेंटिलेशन कहते हैं। पूरा दम फूल रहा है, सब कुछ कर रहा है। एक अच्छे चिकित्सक की देख रेख में एक अच्छा माइंड का इसको कर सकते हैं, जो उनको थोड़ी माइंड रीडिंग आती हो, और ये स्ट्रेस इंड्यूस तो होता ही है। तो आप तनाव का आपने निवारण कर दिया, तनाव का आपने निजात की और पद्धतियाँ अपना ली, तो समझिए कि बीमारी पर आपका खात्मा तो स्वाभाविक है। लेकिन तनाव की वजह से शारीरिक बीमारियों का काफ़ी काफ़ी लंबी फेहरिस्त है।
काफ़ी लंबी फहरिस्त है जिसको आप अगर गिनाना चाहें तो हो सकता है घंटों लग जाएं, हो सकता है कि दिन भी लग जाए। तो लेकिन सबसे ज़रूरी है कि जो नॉर्मल सिम्टम्स हैं तनाव का उसको पहचानिए, वहीं से तनाव को कम करने की कोशिश कीजिए ताकि ये बीमारियों में तब्दील ना हो जाए। तो नॉर्मल सिम्टम्स में यही है कि हार्ट का रेट का बढ़ना, घबराहट का हो जाना, पसीना छूटने लगना, सांसों का तेज हो जाना, ये सारी चीज़ें तनाव की वजह से हो सकती है। नींद का नहीं आना, स्लीपलेसनेस, इंसोम्निया जो आजकल युवाओं में बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो इस पर ध्यान रखना है।
जी Doctor Saheb, अब एक आखिरी चीज़ इस वीडियो के लिए यही जानना चाहूँगी, जब कोई मरीज़ ये समस्या लेकर आता है, आपने बताया कि मानसिक तनाव तो ठीक हो जाएगा, उसके लिए आपने चीज़ें भी समझाई कैसे हो सकता है, शारीरिक तनाव जो हो गया उसका निवारण कैसे होगा?
अगर बीमारियां हो गई जिसके बेस में मानसिक तनाव है, तो बीमारियां अगर हो गई, मान लीजिए आपको ब्लड प्रेशर हो गया, आपका एंजाइना हो गया, तो उसका तो इलाज करना होगा। लेकिन चूंकि बेस है, जो आधारभूत संरचना जो बना रहा है तनाव का, उसको जब तक आप नहीं कैटर कीजिएगा, उस पर जब तक आप और कुठराघात नहीं कीजिएगा, उस पर आक्रमण नहीं कीजिएगा, तो जो बीमारियां हैं वो तो ख़त्म नहीं होंगी। और साथ साथ सबसे ज़रूरी चीज़ है सौम्या जी कि आज की इस भाग दौड़ की ज़िंदगी में जहाँ व्यक्ति को मोहलत नहीं है, वक्त नहीं है, परिवार के साथ गुजरने का मादा नहीं है, अवसर नहीं है, समय नहीं है, तो इस समय की कमी हर हर युवा वर्ग से लेके प्रौढ़ वर्ग, वृद्ध, सारे लोग समय की कमी का हवाला देते हैं और हर आदमी भागा जा रहा है। तो इस सामाजिक आपाधापी में तनाव का होना तो एक स्वाभाविक प्रक्रिया है। इसमें थोड़ा सा समय आप ध्यान के लिए लगाएं, थोड़ा सा परिवार के बीच बिताएं, थोड़ा नेचर के बीच जाएं, तो इन सारी चीज़ों से, इन सारी विधाओं से बहुत हद तक आप मानसिक तनाव को और उसके द्वारा जन्य शारीरिक जो व्याधियां हैं उन पर आप अपना विजय हासिल कर सकते हैं।
उम्मीद करती हूँ कि Doctor Saheb ने जो सारी बातें बताई हैं आपने उन्हें ठीक तरीके से सुना और समझा होगा। इसी के साथ बहुत जल्द मुलाकात होगी Doctor Saheb के अगले एपिसोड में। तब तक के लिए अगर वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट सेक्शन या मेल बॉक्स के माध्यम से आप हमें बता सकते हैं कि Doctor Saheb से आपके और क्या सवाल हैं। धन्यवाद।